नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
किसान आंदोलन, तीनों कृषि कानून को लेकर किसान अब भी आंदोलन कर रहे हैं। बता दें, इस आंदोलन के सौ दिन पूरे हो रहे हैं। किसान लगातार दिल्ली बॉर्डर पर कृषि कानूनों का विरोध कर रहे हैं। तीन महीने से ज़्यादा वक्त किसानों के सड़क पर विरोध प्रदर्शन करते ही बिताया है। केंद्र सरकार ने भी किसानों से बात करने की कोशिश की है। बता दें, अब आंदोलन के सौ दिन पूरे हो रहे हैं तो किसानों ने इस दिन आंदोलन तेज करने की योजना बनाई है। छः मार्च को केएमपी एक्सप्रेस वे पर किसान प्रदर्शन करेंगे। इस दौरान इस रास्ते को बंद रखने की योजना है। मौसम विभाग के अनुसार मार्च मध्य तक रांची का तापमान 40 डिग्री सेल्सियस तक पहुंचने की संभावना है। मौसम विभाग ने अगले पंद्रह दिनों की जारी रिपोर्ट में कहा है कि राज्य में मार्च के महीने में पहला और दूसरा सप्ताह मुख्य रूप से सूखा रहेगा। इसके साथ ही पहले सप्ताह के अंत तक राज्य का औसत अधिकतम तापमान बत्तीस से उनचालीस डिग्री सेल्सियस के बीच रहेगा। पारा शिक्षक 10 मार्च तक ई विद्यावाहिनी पर अपडेट करें। पारा शिक्षकों के संदर्भ में जिलों और ई विद्यावाहिनी पोर्टल पर उपलब्ध जानकारी में अंतर है। झारखंड शिक्षा परियोजना परिषद के निदेशक शैलेश कुमार चौरसिया ने सभी जिला शिक्षा पदाधिकारियों तथा जिला शिक्षा अधीक्षकों को पत्र लिखकर 10 मार्च तक सभी पारा शिक्षकों को ई विद्यावाहिनी पर अपडेट करने का निर्देश दिया है। राज्य परियोजना कार्यालय को सही आंकड़ा उपलब्ध कराने को कहा गया है। राज्य परियोजना निदेशक ने पारा शिक्षकों की जन्म तिथि से संबंधित त्रुटि को भी सुधारने का निर्देश दिया है। 2022 में किसानों के एक लाख रुपए कर्ज होंगे माफ, मंत्री। अगले साल किसानों के एक लाख तक के कर्ज माफ होंगे। वित्त मंत्री रामेश्वर उरांव ने 2022-23 के बजट में इसका प्रावधान करने का ऐलान किया है। उन्होंने विधानसभा में बजट पर हुई चर्चा का सरकार की ओर से उत्तर देते हुए इसकी घोषणा की। बता दें, वित्त मंत्री के इस ऐलान से तीन लाख और किसानों को लोन माफी के दायरे में आने की उम्मीद है। झारखंड में पंद्रह लाख लोगों को राशन कार्ड से जोड़ा गया। रामेश्वर उरांव ने कहा कि सवाल उठाने वाले विपक्ष के साथियों को समझना चाहिए कि इस बजट के जरिए पंद्रह लाख गरीबों को एक रुपए की दर पर महीने में पाँच किलो अनाज के लिए जोड़ा गया है। वह राज्य सरकार अपने खर्च से करेगी। वहीं तीन लाख पैंसठ हजार दिव्यांगों को पेंशन मिलेगी। इसके अलावा मनरेगा में भी इकतीस रुपये मजदूरी बढ़ाई गई है। इससे गरीबों के हाथों में ज़्यादा नकद जाएंगे। स्कूलों में मिड डे मील शुरू करने का निर्देश। राज्य सरकार द्वारा एक मार्च से आठवीं, नौवीं और ग्यारहवीं की कक्षा ऑफलाइन शुरू करने के आदेश के बाद स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग ने स्कूलों में मिड डे मील शुरू करने का निर्देश दिया है। विभाग के निदेशक डॉक्टर भुवनेश प्रताप सिंह ने इस संबंध में उपायुक्त और सभी जिला शिक्षा अधीक्षक को पत्र भेजा है। उन्होंने पत्र में लिखा है कि एसओपी का पालन करते हुए मध्याह्न भोजन योजना का क्रियान्वयन फिर से शुरू हो।
धान न बेच पाए किसानों को राहत, सीएम ने एमएलए की अनुशंसा पर धान क्रय केंद्र खोलने का दिया निर्देश। झारखंड सरकार ने किसानों को बड़ी राहत दी है। न्यूनतम समर्थन मूल्य पर अब तक धान न बेच पाए किसानों के लिए अब हर विधानसभा क्षेत्र में जरूरत के मुताबिक क्रय केंद्र खोले जाएंगे। इसके लिए क्षेत्रीय विधायक को अनुशंसा करनी होगी। बता दें, सीएम Hemant Soren ने इस घोषणा के साथ ही राज्य के सभी जिलों के उपायुक्तों को निर्देश भी जारी किए हैं। बता दें, विधानसभा में दीपक बिरुआ के तारांकित प्रश्नकाल के दौरान धान केंद्रों की सीमित संख्या का मुद्दा उठाया था। सीएम Hemant Soren को राज्यसभा सांसद शिबू सोरेन की मिट्टी की मूर्ति की भेंट। झारखंड विधानसभा स्थित मुख्यमंत्री कक्ष में शुक्रवार को मुख्यमंत्री Hemant Soren को उनके पिता व राज्यसभा सांसद शिबू सोरेन की मिट्टी से निर्मित मूर्ति भेंट की गई। बता दें, राज्य के पेयजल एवं स्वच्छता मंत्री मिथिलेश ठाकुर के नेतृत्व में आए प्रतिनिधिमंडल ने ये मूर्ति उन्हें भेंट की। इस दौरान मुख्यमंत्री से माटी कला बोर्ड का पुनर्गठन करने और मिट्टी से निर्मित उत्पादों को बढ़ावा देने का आग्रह किया गया। राज्यपाल द्रौपदी मुर्मू ने किया एग्रोटेक किसान मेला का उद्घाटन। रांची के कांके स्थित बिरसा कृषि विश्वविद्यालय द्वारा तीन दिवसीय आयोजित पूर्वी क्षेत्रीय प्रादेशिक कृषि मेला एवं एग्रोटेक किसान मेला का उद्घाटन झारखंड की राज्यपाल सह कुलाधिपति द्रौपदी मुर्मू ने किया। उन्होंने कहा कि देश के विकास, खाद्य और पोषण सुरक्षा तथा राष्ट्र की स्थिरता के लिए किसानों का सम्मान, उनकी आवश्यकता आधारित तकनीकी जरूरतों की पूर्ति एवं उनकी हितों की रक्षा करना हमारी प्राथमिकता सूची में पहले पायदान पर होना चाहिए। झारखंड में चौवालीस नए संक्रमित की पुष्टि हुई है, जो रांची से 28, पूर्वी सिंहभूम चार, धनबाद से एक, बोकारो चार, रामगढ़ एक, हजारीबाग दो, देवघर दो, गुमला एक, साहिबगंज से एक मिले हैं। झारखंड में कुल मौत की संख्या एक हज़ार इक्यानवे है, वहीं एक्टिव केस की संख्या चार सौ इक्यासी है। भारत में अठारह हज़ार दो सौ बानवे नए संक्रमित की पुष्टि हुई है, जो सबसे अधिक महाराष्ट्र से दस हज़ार दो सौ सोलह, केरल से दो हज़ार सात सौ छिहत्तर मिले हैं। भारत में कुल मौत की संख्या एक लाख संतावन हज़ार छः सौ तिरानवे है, वहीं एक्टिव केस एक लाख सतहत्तर हज़ार तीन सौ नवासी है। चलंत लोक अदालत। झारखंड राज्य विधिक सेवा प्राधिकार के द्वारा संचालित चलंत लोक अदालत सह जागरूकता वैन मार्च के पूरे माह में रांची जिले के विभिन्न ग्रामों में जाकर डायन बिसाही जैसे कुप्रथा के विरुद्ध जागरूकता अभियान चला रही है। बता दें, इसके लिए जिला विधिक सेवा प्राधिकार रांची के द्वारा पूरे माह का कार्यक्रम की रूपरेखा तैयार की गई है तथा पैनल लायर एवं पारा लीगल वॉलेंटियर की टीम बनाकर विभिन्न कार्यक्रमों के माध्यम से जागरूकता फैलाने का काम कर रही है।
आयुष्मान भारत का नाम बदले जाने पर सदन में भाजपा विधायकों ने सरकार को घेरा। विधानसभा बजट सत्र के छठवें दिन भी पहले सत्र में भाजपा विधायकों ने खूब हंगामा किया। हालाँकि इसके बाद दूसरे सत्र में पक्ष और विपक्ष दोनों दल के नेताओं अपने विपक्षी दल की योजनाओं को लेकर प्रश्न उठाए। इस दौरान भाजपा विधायक रामचंद्र चंद्रवंशी ने आयुष्मान भारत के नाम बदले जाने पर सवाल उठाया। लालू यादव झारखंड हाई कोर्ट के जस्टिस अपरेश कुमार सिंह की अदालत में लालू यादव के जेल मैनुअल उल्लंघन मामले में सुनवाई हुई। इस दौरान जेल आईजी की ओर से जेल मैनुअल में संशोधन किए जाने से संबंधित एसओपी को दाखिल किया गया। वहीं रिम्स निदेशक की ओर से बिना शर्त माफी मांगते हुए मेडिकल बोर्ड की रिपोर्ट दाखिल की गई। अदालत ने दोनों रिपोर्ट देखने के बाद इस मामले की सुनवाई लंबे समय तक के लिए स्थगित कर दी। सात मार्च को रांची आ रहे एनसीपी अध्यक्ष शरद पवार। एनसीपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष शरद पवार सात मार्च को रांची आ रहे हैं। बता दें, उनके आगमन को लेकर एनसीपी झारखंड प्रदेश कार्यकारिणी के पदाधिकारियों की नियमित बैठक हो रही है। राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी के झारखंड प्रदेश अध्यक्ष कमलेश कुमार सिंह ने बताया कि शरद पवार रांची के हरमू मैदान में आयोजित पार्टी के राज्य स्तरीय कार्यकर्ता सम्मेलन में भाग लेने के लिए आ रहे हैं। वहीं इस दौरान राज्यसभा सदस्य प्रफुल्ल पटेल भी उनके साथ मौजूद रहेंगे। झारखंड पुलिस को राहत। आवंटन के बावजूद अनुमति नहीं होने से पुलिस को एक पॉइंट छः जीरो अरब रुपए नहीं मिल पा रहे हैं। बता दें, पुलिस मुख्यालय ने इसके लिए एक बार फिर सरकार को पत्र लिखकर भुगतान की अनुमति देने का आग्रह किया है। वहीं सरकार की अनुमति मिली तो राज्य के अस्सी हज़ार से अधिक पुलिसकर्मियों, पदाधिकारियों को फायदा होगा। इसमें सिपाही से लेकर आईपीएस संवर्ग के अधिकारियों तक के यात्रा व भोज्य भत्ता से संबंधित रुपए शामिल हैं। अगर यह राशि वर्तमान वित्तीय वर्ष में इकतीस मार्च के पहले नहीं बांटी तो आगामी वित्तीय वर्ष में यह राशि दोगुनी हो जाएगी। मार्चेंट नेवी में नौकरी दिलाने के नाम पर दो करोड़ की ठगी। रांची के जगन्नाथपुर थाना क्षेत्र से दो करोड़ रुपए की ठगी के मामले में पुलिस ने सागर शर्मा नामक व्यक्ति को गिरफ्तार किया है। बता दें, सागर शर्मा पर आरोप है कि उसने मार्चेंट नेवी में नौकरी दिलाने के नाम पर राज्य के अलग अलग इलाकों के रहने वाले युवाओं से दो करोड़ रुपए की ठगी की है। झारखंड के सभी बड़े मंदिरों में ऑनलाइन कर सकेंगे दर्शन पूजा। राज्य के प्रमुख मंदिरों में श्रद्धालुओं के सहूलियत के लिए ऑनलाइन दर्शन और पूजा की सुविधा उपलब्ध होगी। बता दें, झारखंड राज्य हिंदू धार्मिक न्यास परिषद इसकी तैयारी में जुट गया है। इसके लिए सभी मंदिरों को न्यास परिषद में रजिस्ट्रेशन कराना होगा। राज्य के छह सौ अठहत्तर मंदिरों को इस सूची में शामिल किया गया है, लेकिन अभी तक चौरानवे मंदिरों ने ही रजिस्ट्रेशन कराया है। शेष को रजिस्ट्रेशन कराने के लिए नोटिस भेजा गया है। विधि विभाग के प्रधान सचिव सह न्यास परिषद के प्रभारी प्रशासक संजय प्रसाद ने इसकी जानकारी दी।
Hemant Soren दिल्ली में उद्यमियों के साथ बैठक करेंगे। मुख्यमंत्री Hemant Soren नई दिल्ली में शनिवार को उद्योग विभाग की ओर से आयोजित होने वाले स्टेक होल्डर कॉन्फ्रेंस में भाग लेंगे। वह शुक्रवार देर शाम रांची से दिल्ली के लिए रवाना हुए। बता दें, मुख्यमंत्री इस मौके पर देश भर के उद्योगपतियों को झारखंड में निवेश के अवसरों से अवगत कराएंगे। मुख्यमंत्री के साथ मुख्य सचिव सुखदेव सिंह, मुख्यमंत्री के प्रधान सचिव राजीव अरुण एक्का, उद्योग सचिव पूजा सिंघल भी कॉन्फ्रेंस में भाग लेंगी। धन्यवाद।